दोस्तों आप लोगें अक्सर सुना होगा हमारे प्राणों में ये लिखा है कि धन तेरस की दिन तेरस दीपक जलाने का वहती बड़ा विधान है क्या आप जानते हैं कि धन तेरस की दिन तेरस दीपक क्यों जलाए जाते हैं अगर नहीं जानते हैं तो मेरे स्वीचर को पूर देपक जलाकर भगवान धन्मंत्री की पूजा की जाती है क्योंकि धन्मंत्री देवताओं के वैद माने जाते हैं अर्तहां उन्सी अच्छा स्वास्त है और सेहत्मंद बनाई रखने के लिए प्रातना की जाती है धार्मिक माने का नुसार धन्तेरस की शाम, घर के बाहर, नुख्य द्वार तथा आंगर में दीपक जलाने की भी बहुत अच्छी प्रथा है जिस प्रकार मालक्ष्मी सागर मंथन से उत्पन हुए थी उसी प्रकार भगवान धन्तरी भी अमरत कलश के साथ सम्मुत्र मंथन से उत्पन हुए है देवी लक्षमी धन की देवी माने जाती है अधा उनकी कृपा प्राप्त करने के लिए और अच्छा स्वास्त और लंबी आयू प्रापाने के लिए दीपा वाली को दो दिन पहरे से ही यारे धन तेरस से ही दीप मालाएं सचने लगती है और यही कारण है की धन तेरस के दिन साईकाल घर आंगर में तेर दीप जलाने से जीओं में खुशाली आती है तरदा स्वास्ते और सेहत की कामना के लिए इस दिन तेरस दीपक जलाने का बहुती विषेश महत्бर है तो दोस्तो आए जानते हैं कि तेरा दीपक आपको कहां कहां और किस दिशा में रखने हैं तो दोस्तो सबसे पहला जो दीपक है वो आपको साइकाल को पूजा के पश्चार पहला दिया जलाकर यम्ड के नाम का दक्षिर दिशा में रखें दूसरा दिया मालक्षमी के सामने रखे, पूजा इस्थान पर और मुख्य द्वार पर दो दिये जलाए एक दिया तुलसी के पोधे में रखे और एक दिया चट के मुंडेर पर रखे और बागी जो दीबक है वो आप खर के अलग-अलग कौने में रखते इस तरह से आप तेरा दिबक चलाएं इतना ही नहीं दोस्तों लोगों की मानता के अनुसार कहा जाता है कि इस दिन घर में उप्योग आने वाली वस्त्वर खरीतने से उसमें तेरा गुड़ सब्रत्ती होती है तो यह तो वह मेरा आज का वीजियो उमीद करती हूं वीजियो से आपको बहुत अच्छी जानकारी मिली हो वीजियो अच्छा लगा है तो प्रीज एक पर्स को अच्छे प्यार लाइक दे दीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए इसी तरह के इंटरस्टिंग वीजियो इसमाने के लिए फिर मिलते हैं अगले वीजियो में तब तक लिए बाबायां टेक केर